Hello dear students, welcome to the English classes of Sajid sir. Students, जैसे कि आप सबको पता है कि आपकी बोर्ड परीक्षाएँ मई महीने में शुरू होने जा रही है और आपको यह भी पता है कि अब की बार कोरोना की वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स की पढ़ाई है वो बाधित हुई है, लेकिन आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि आज मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर के आया हूँ जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी रहने वाली है। स्टूडेंट, आज जो मैं वीडियो लेकर के आया हूँ यह क्लास ट्वेल्थ englishCompulsory के स्टूडेंट्स के लिए लेकर के आया हूँ। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में परीक्षा उपयोगी जो क्वेश्चन है उनके बारे में अपन चर्चा करने वाले हैं कि एग्जाम में कौन से टॉपिक पे क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है। और आज जो अपन चर्चा करने वाले हैं उसके टोटल मार्क्स यानी कि बाईस, बाईस की, तो कहने का मतलब यह है कि आपका जो पेपर होगा वो अस्सी नंबर का होगा। और आज जो मैं आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बता रहा हूँ वो बाईस नंबर के जो क्वेश्चंस हैं उनके बारे में यानी कि बता रहा हूँ, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करें। अपनी जो नोटबुक है वो अपने पास रखें, जो जो मैं आपको यानी कि इम्पोर्टेंट बताऊँ वो जस्ट आप अपनी नोटबुक के अंदर नोट कर लीजिए और वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो अपन शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स, जैसे कि इस वीडियो में मैं आपको जो इम्पोर्टेंट बताने वाला हूँ वो किसके बारे में बताने वाला हूँ, इम्पोर्टेंट यानी शॉर्ट एंड लॉन्ग कंपोजिशंस है उनके बारे में बताने वाला हूँ। कहने का मतलब क्या है, report, letter, article, speech, notice, invitation, इनमें से अब की बार कौन से टॉपिक पे एग्जाम में आने की संभावना है। तो स्टूडेंट्स लगभग जो बता रहा हूँ इनमें से यानी कि पूरी पूरी यानी कि संभावना बनेगी कि एग्जाम में इन्हीं में से यानी कि आए। तो देखिए स्टूडेंट्स, अपन शुरू करते हैं कि सबसे पहले यानी कि कौन सा यानी कि सबसे पहले यानी कि लेटर राइटिंग के अंदर बात करें तो स्टूडेंट्स सबसे पहले लेटर राइटिंग में जो आने की संभावना है वो एक नंबर पे मैं आपको क्या बताने वाला हूँ, जो लेटर राइटिंग है, आर्टिकल है, स्पीच है, एग्जाम के अंदर तीन तीन दिए होंगे और तीन में से आपको एक एक करना होगा। जैसे लेटर तीन दे दिए और तीन में से एक करना होगा, आर्टिकल या स्पीच में से तीन दे दिए और उनमें से एक करना होगा, और रिपोर्ट में से यानी तीन दे दिए उनमें से एक करना होगा, और नोटिस और जो इनविटेशन, एडवर्टीजमेंट, ये जो टॉपिक है इनमें दो दिया होगा और एक करना होगा। तो स्टूडेंट्स मैं आपको यानी कि सब टॉपिक पे यानी कि पांच पांच इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ। और कहने का मतलब क्या है, पंद्रह तो एक हो गए और दो लास्ट में यानी कि और अलग है, तो सत्रह चीज़ अगर आप यानी कि याद कर लोगे तो ये मान के चलिए कि आपके बाईस मार्क्स है वो आप एग्जाम में यानी कि ले सकते हो। तो सबसे पहले वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स ध्यान रख लेना, सारे स्टूडेंट्स के लर्न होना चाहिए एंड एप्लीकेशन फॉर जॉब, तो ये आपको लेटर के अंदर याद रखना है। नंबर दो पे स्टूडेंट्स जो सब स्टूडेंट्स के याद होना चाहिए वो है replacement of defective electronic items. ये भी लेटर है स्टूडेंट्स, बिजनेस लेटर है ये। कोई भी डिफेक्टिव इलेक्ट्रॉनिक आइटम आ सकता है, मोबाइल का आ सकता है, वॉशिंग मशीन का आ सकता है। तो मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। तो एक एप्लीकेशन फॉर जॉब और दूसरा replacement of defective electronic items. Number तीन की जो बात करें वो है यानी कि इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम, यानी कि बिजली से संबंधित पुअर लाइटिंग की आ जाए या फ्रिक्वेंट ब्रेकडाउन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी आ जाए, तो नंबर तीन लेटर आपका ये रहेगा। और नंबर चार की बात करें इनसैनिटरी कंडीशन, कहने का मतलब क्या है, यानी सफाई व्यवस्था से संबंधित आ जाए, ये आ जाए। और लास्ट यानी कि letter to editor, poor law and order situation, बिगड़ती हुई कानून व्यवस्था। तो स्टूडेंट्स लेटर में तीन आपके एग्जाम में आएंगे और मैं आपको पांच बता रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि आपके ये जो पांच बताए हैं इनमें से तीनों के तीनों यानी कि एग्जाम में पूछे, और तीनों नहीं तो एक हंड्रेड परसेंट यानी कि पूछा जाएगा। अगर आपने अभी तक यानी इन लेटर्स को नहीं देखा है तो सारे यानी कि ये लेटर्स है वो मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप उनको देखिए, लाइक कीजिए। अब देखिए स्टूडेंट्स लेटर के पांच बता दिए। अब अगला टॉपिक अपन चर्चा करते हैं। अगला टॉपिक है आर्टिकल और स्पीच। स्टूडेंट्स ये जैसे कि आपको पता है लेटर भी छः नंबर का आएगा और आर्टिकल या स्पीच भी छः नंबर का आएगा। और इसमें से यानी कि मैं आपको बता दूं आर्टिकल और स्पीच में से आपके एग्जाम में तीन आएंगे और तीन में से एक करना होगा। मैं आपको इम्पोर्टेंट पांच बता रहा हूं और इन पांच में से यानी कि आपको यह मान के चलिए कि लगभग तीनों आने की संभावना है। तीन नहीं तो एक तो हंड्रेड परसेंट आएगा स्टूडेंट्स। तो आप इनको अच्छे से लर्न कर, कर लीजिए। तो पहला ही पहला है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, मैं आपको बता चुका हूँ जो एग्ज़ाम में पूरी पूरी संभावना है वो आने की, वो है importance of games and sports. Students इस पे आर्टिकल भी पूछा जा सकता है या स्पीच भी पूछा जा सकता है, ज़्यादा संभावना स्पीच की रहेगी। मैं आर्टिकल का फॉर्मेट भी लिखा चुका हूँ आपको, स्पीच का भी लिखा चुका हूँ। यूट्यूब पे आप सारी वीडियोज यानी कि देख सकते हो अगर आपने अभी तक यानी कि नहीं देखी है। नंबर दो आर्टिकल और स्पीच में से बात करें वो है स्टूडेंट्स इंपॉर्टेंस ऑफ टाइम। तो गेम्स एंड स्पोर्ट्स के बाद दो नंबर पर जो इम्पोर्टेंट है वो है इंपॉर्टेंस ऑफ टाइम। स्टूडेंट्स ये आर्टिकल और स्पीच आप अच्छे से यानी कि लर्न कर लीजिए। नंबर तीन जो बात करें वह है impact of internet culture. Students ये सारी जो टॉपिक्स मैं बता रहा हूँ वो मैं आपको यानी कि करवा चुका हूँ, तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, तो आप इसको भी कर लीजिए। नंबर चार जो है वो है the person who impressed me most, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल पूछा जा सकता है स्टूडेंट्स। कोई भी पर्सन यानी जिसने मुझे यानी इम्प्रेस किया, जैसे अब्दुल कलाम ने या कोई और अदर पर्सन है, मैं आपको लिखवा चुका हूँ, यूट्यूब पर भी अवेलेबल है। अब स्टूडेंट्स अगली यानी कि बात करें एक यानी कि जो लेटेस्ट टॉपिक है कोरोना वायरस, तो कोरोना वायरस भी यानी कि पूछा जा सकता है आर्टिकल या स्पीच। तो स्टूडेंट्स आप आर्टिकल्स जो मैं आपको पाँच पाँच बताए हैं आर्टिकल्स या स्पीच में से, या आप अच्छे से लर्न कर लीजिए। छः नंबर के आएंगे, तीन में से एक करना होगा। और जो लेटर है वो भी मैंने पांच बताए हैं, तीन दिए होंगे, एक करना होगा, वो भी छः नंबर का आएगा। अब स्टूडेंट्स अपन शॉर्ट कंपोजिशन की बात करें पहले तो चार अंक के होंगे। शॉर्ट कंपोजिशन में आपके जो सिलेबस में है वो मैं आपको बता देता हूँ, वो है एडवर्टीजमेंट है, इनविटेशन रिप्लाईज है, नोटिस है स्टूडेंट्स, और ये तीन चीज़ आपके यानी कि मेन रूप से यानी कि मुख्य रूप से यानी कि आपके सिलेबस में है। तो स्टूडेंट्स आपको क्या करना है, एग्जाम में दो चीज़ लर्न कर लीजिए, एक फॉर्मल इनविटेशन रिप्लाईज, कौन सा फॉर्मल इनविटेशन रिप्लाई चाहिए, एक्सेप्टिंग या रिफ्यूजिंग, इन दोनों में से कोई एक ज़रूर पूछा जाएगा। तो ये हंड्रेड परसेंट आप लर्न कर लीजिए फॉर्मल इनविटेशन रिप्लाईज। अगर आपने अभी तक यानी कि ये नहीं किया है तो यूट्यूब पे यानी कि अवेलेबल है। नंबर दो अगर यानी कि बात करें स्टूडेंट्स, वो है शॉर्ट कंपोजिशन में, इसके ऑप्शन में जो आएगा वो है नोटिस। कौन सा आएगा स्टूडेंट्स? नोटिस। और नोटिस जो ज़्यादातर आने की संभावना है वो कैंप या कोई प्रोग्राम पे, कैंप ज़्यादातर संभावना है स्टूडेंट्स ब्लड डोनेशन कैंप पे यानी कि पूछा जाए, ब्लड डोनेशन कैंप पे आ जाए या कोई और दूसरा अदर कैंप पे आ जाए या कोई प्रोग्राम पे आ जाए, एनुअल फंक्शन पे या किसी पर भी। तो नोटिस आपको जो लर्न करना है स्टूडेंट्स वो कैंप या प्रोग्राम से यानी कि रिलेटेड करना है। और अब लास्ट यानी कि स्टूडेंट्स यानी कि बात करें तो अब तक अपन यानी कि चर्चा कर चुके हैं किसकी, यानी कि आर्टिकल की बात कर चुके हैं, लेटर की बात कर चुके हैं और नोटिस की यानी कि बात कर चुके हैं, नोटिस और इनविटेशन। तो आपको नोटिस और इनविटेशन अच्छे से लर्न कर लीजिएगा, आपको यानी कि एग्जाम में फुल मार्क्स मिलेंगे। और उम्मीद करता हूं कि जो मैं बता रहा हूं इन्हीं में से यानी कि एग्जाम के अंदर यानी कि पूछा जाएगा। और अब लास्ट जो स्टूडेंट्स यानी कि बात कर रहे हैं वो है रिपोर्ट राइटिंग। कौन सा students? Report writing last topic है, इसमें भी ये छः नंबर के आएंगे, पांच मैं आपको इम्पोर्टेंट बता रहा हूँ, अच्छे से लर्न कर लीजिए। और ये जो सारे यानी कि जो टॉपिक्स है ये मेरे यूट्यूब पे अवेलेबल है, आप वहाँ देखिए, आप लाइक करते रहिए, दोस्तों में शेयर करते रहिए, चैनल को यानी कि सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप मेरे को इसी तरह से मोटिवेट करते रहोगे तो निश्चित रूप से मैं आपके एग्ज़ाम तक यानी कि हर टॉपिक पे आपके लिए वीडियो अवेलेबल करवाता रहूँगा। वन लाइनर क्वेश्चन की या फिल इन द ब्लैंक्स जो कुछ भी यानी कि है सब टॉपिक्स की मैं आपको वीडियो अवेलेबल करवा दूंगा। लेकिन आप भी यानी कि मेरे को सपोर्ट करते रहिए, लाइक करते रहिए। तो पहला जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स रिपोर्ट जो आपको अब की बार लर्न करनी है वो है ब्लड डोनेशन कैंप। नंबर दो बात करें वो है एन आई ऑपरेशन कैंप। तो स्टूडेंट्स अगर कैंप में अगर कोई आती है या तो ब्लड डोनेशन में आएगी या एन आई ऑपरेशन कैंप, दोनों मैं आपको करवा चुका हूं, आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं है। नंबर तीन जो स्टूडेंट्स है वो है district level tournament, district level athletic tournament, district level kabaddi tournament, district level फुटबॉल टूर्नामेंट, कोई भी पूछा जा सकता है। तो नंबर तीन और नंबर चार जो बात करें वो है Republic Day function, very very important है स्टूडेंट्स ये भी। तो कहने का मतलब ज़्यादा जो संभावना है वो यानी कि कैंप से रिलेटेड या रिपब्लिक डे जो फंक्शन है इससे संबंधित, यानी या इंडिपेंडेंस डे फंक्शन पे आ सकता है, कोई अदर फंक्शन पे आ सकता है। मैं आपको फॉर्मेट सारा बता चुका हूँ तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। नंबर जो पाँच है वो है an accident. An accident, road accident आ सकता है, car accident, train accident, bus accident, कोई भी यानी कि एक्सीडेंट के यानी कि स्टूडेंट आ सकती है। तो इस तरह से यानी कि स्टूडेंट्स अपन ने आज की वीडियो में क्या जाना, जो इम्पोर्टेंट जो 22 नंबर के जो राइटिंग चैप्टर्स है उनके यानी कि बारे में यानी कि जाना। उम्मीद करता हूँ कि इनमें से यानी कि एग्ज़ाम में यानी कि सारे के सारे यानी कि पूछे जाएंगे और आप इसे अच्छे से लर्न कर लीजिए, अपनी कॉपी के अंदर नोट कर लीजिए, बार-बार इसकी प्रैक्टिस कीजिए, कॉपी के अंदर यानी कि अपना टेस्ट स्वयं यानी कि लेते रहिए, एक भी यानी कि नंबर इसमें से यानी कि न कट जाए। Thank you very much.